ना फैलता है वो स्पर्श से, ना ही हाथ मिलाने से। ये बस एक बीमारी है जो ख़त्म होगी हमारे जागरूक हो जाने से। ना करो घृणा उस व्यक्ति से, ना डरो उसे अपनाने से। थोड़ी सी जागरूकता बचाएगी इसको आगे जाने से। अगर सोच बदल लिया, अभी ही अगर संभल लिया, तो कोई ना रोक सकेगा हमें इससे जीतने में। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ HIV AIDS के बारे में, जो हमारे समाज में एक बीमारी से ज़्यादा एक डर के रूप में फैली हुई है। हमारी एकता, सजगता ही इसका एकमात्र इलाज है, जब तक कि विज्ञान इसका सटीक इलाज ना खोज ले। इसी जागरूकता को आगे बढ़ाते हुए हम JIET College के BSc nursing के छात्र एवं छात्राएं आपके समक्ष एक नाटक प्रस्तुत करने जा रहे हैं, जो कुछ इस प्रकार है।
मेरा नाम कुणाल है और मेरी उम्र 21 साल है। मैं एक नर्सिंग स्टूडेंट हूँ। जब मैं अपनी nursing first year clinical training पर था, उस दौरान एक पेशेंट को ट्रीटमेंट देते वक्त मुझसे गलती से नीडल प्रिक हो गई। तब मैंने देखा कि वो पेशेंट HIV positive था और मैं बहुत ज़्यादा डर गया और उस वजह से ये बात मैंने किसी से शेयर नहीं की, जो कि मेरी सबसे बड़ी गलती थी। जब मैं इस ड्यूटी से घर आया तब मैं उसके बारे में बहुत सोचा और हिम्मत कर कर अगले ही दिन जाके मैंने अपना HIV test कराया और HIV test की रिपोर्ट्स आने में टाइम था। तब तक मैंने घर पे बैठकर बहुत ज़्यादा मुझे टेंशन हो गया। इस दौरान मैंने अपनी फैमिली और अपने फ्रेंड्स के बारे में सोचा कि मैं इनको कैसे समझाऊंगा। तब मैंने घबराकर अपने फ्रेंड्स को कॉल लगाया। हेलो,
हेलो। हाँ कुणाल, मैं ठीक हूँ, तू बता क्या चल रहा है।
कैसी है? मैं ठीक हूँ। अरे यार, तुझसे कुछ बात शेयर करनी थी।
हाँ बोल ना, क्या हुआ?
अरे मैं अपने एक पेशेंट का ट्रीटमेंट कर रहा था ना, तब मुझे पता पड़ा कि बाय मिस्टेक मुझसे नीडल प्रिक हो गई थी। तो मुझे पता पड़ा कि वो एक HIV patient था बाद में, और मैं बहुत ज़्यादा डर गया था और मैंने ये बात किसी से शेयर नहीं की, अब तुझसे ही शेयर कर रहा हूँ इसलिए।
क्या?
और शायद उसके सिम्टम्स मुझ में भी आ सकते हैं।
ओ my God, यार ये कैसे हो गया?
यार क्या करूँ, मैंने तो पूरा ध्यान रखा था बट हो गई।
तूने ध्यान क्यों नहीं रखा? यार ये तेरी वजह से किसी और को भी हो जाएगी।
हाँ पता है, ऐसे मत बोल यार।
अब तू है ना सबसे दूर रहना। तुझे पता है ना, तुझे पता है ना ये कितनी बड़ी प्रॉब्लम है और इसका कोई इलाज भी नहीं है।
पता है, अब मैं क्या करूँ यार, गलती से वो नीडल प्रिक हो गई।
अब तू दूर रहना सबसे।
यार अब तुम भी कुछ हेल्प नहीं कर सकते, फैमिली भी सपोर्ट नहीं करेगी, तुम भी नहीं करोगे तो मेरी हेल्प कौन करेगा यार।
पर कहीं ये हमें भी हो गया तो?
हाँ, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है यार, पता नहीं मतलब कितना ऐसे हमें भी हो गई तो साथ में। चल ठीक है, तू ध्यान रखना अपना।
अच्छा ठीक है, चल बाय।
ओके।
हेलो।
हे सलवी,
हे कुणाल, कैसे हो?
मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो?
मैं भी ठीक हूँ। आज बड़े दिनों बाद याद किया है तुमने।
हाँ यार, कुछ काम था, कुछ डिस्कस करना था तुमसे।
अच्छा, क्या बताओ? क्या तुम HIV positive हो सकते हो?
शायद HIV positive हो सकता
अरे यार, चलो तुम टेंशन मत लो, सब ठीक होगा।
है। अरे मैं अपनी टेंशन नहीं ले रहा, क्योंकि मुझे अपनी टेंशन नहीं है, मुझे अपनी फैमिली की टेंशन है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मुझसे प्यार करती है।
हाँ वो तो है ही, बट अभी तो तुमने सिर्फ टेस्ट करवाया है ना, देखना तुम्हारी रिपोर्ट्स नेगेटिव आएगी।
भगवान करे मेरी रिपोर्ट्स नेगेटिव ही आए।
हाँ, और अगर पॉजिटिव भी आती है तो तुम इतना स्ट्रेस मत लेना, हम सब लोग तुम्हारे साथ में हैं।
हाँ, thank you for help.
हाँ, और तुम है ना किसी अच्छे से डॉक्टर से कंसल्ट करो, और अगर बाई चांस तुम्हारी रिपोर्ट्स पॉजिटिव भी आती है तो ट्रीटमेंट शुरू करवा देना ताकि तुम जल्दी से ठीक हो जाओगे।
हाँ, बस रिपोर्ट आते ही डॉक्टर से कंसल्ट करूँगा।
हाँ। हाँ, तुम बस अपना ख्याल रखो और लोगों की बातों पर ध्यान मत देना।
हाँ, वैसे भी मुझे लोगों की बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
हाँ चलो ठीक है, take care.
Thank you. मुझे आपसे कुछ बात करनी है।
हाँ कुणाल, बोलो, क्या बात करनी है?
माँ, जब मैं अपनी क्लिनिकल ड्यूटी पर था तो मुझसे गलती से मेरा एक पेशेंट था जो मैं उसको ट्रीटमेंट दे रहा था, तब मुझसे बाय मिस्टेक अपनी नीडल प्रिक हो गई और फिर पता पड़ा कि वो एक HIV positive है। तो मुझे पता नहीं था कि मैं HIV positive हूँ। मैंने जब अपना टेस्ट करवाया तब रिपोर्ट्स पॉजिटिव आई।
क्या ये तुम क्या बोल रहे हो? थोड़ा सोच समझ के बोलो। चलो, अब जो भी हुआ उसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं, वो एक हादसा था, हम इसका हल निकाल लेंगे। हम ऐसा करते हैं, हम तुम्हारी बुआ से बात करते हैं, वो एक नर्स है तो वो तुम्हें भी समझा देंगे कि तुम्हें आगे क्या करना चाहिए और बाकी सबको भी समझा ही देंगे। तुम टेंशन मत लो।
माँ, बुआ जी फ़ोन नहीं उठा रहे।
अच्छा, वो फ़ोन नहीं उठा रहे तो ऐसा करो, तुम उन्हें एक मैसेज डाल दो, जब भी वो फ्री होंगे ना वो मैसेज देख लेंगे।
ठीक है, मैं उनको मैसेज कर देता हूँ। मैंने मैसेज कर दिया है।
क्या?
हेलो
हेलो, नमस्ते साहब।
राकेश जी, क्या हो गया ये सब?
हाँ जी, हाँ जी, क्या हुआ?
कुणाल की बात कर रहा हूँ मैं।
बताओ क्या हो गया ऐसा?
कुछ ठीक नहीं है राकेश जी, सब बर्बाद हो गया है। आपकी इज्जत, आपकी रेपुटेशन सब बर्बाद।
क्या हुआ कुणाल को? ठीक तो है वो? गोल गोल मत घुमाओ, बताओ सही में हुआ क्या है?
किस मुंह से बताऊं? आपके लड़के ने कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा है। कुणाल HIV positive है।
क्या बेहुदा बात कर रहे हैं आप?
बेहुदा मेरी बात नहीं, बेहुदा आपके लड़के की हरकत है। जाओ बात करो अपने सपूत से।
हेलो, कुणाल कॉल क्यों नहीं उठा रहा है? उसकी मम्मी को करता हूँ। कहाँ मर गए सबके सब, कोई कॉल नहीं उठा रहा। पड़ोसी को करता हूँ।
हाँ राकेश जी, क्या हुआ? सब ठीक तो है? हाँ, अभी करवाता हूँ आपकी बात।
हाँ हाँ, सब ठीक है, आप एक दफ़ा बात करा दो मेरी।
हाँ पापा।
क्या बोल रहे फूफा जी तेरे बारे में?
वो।
वो क्या कर रहा है? क्या कमी रह गई थी हमारी परवरिश में? खानदान की इज्जत मिट्टी में मिला दी तूने, जरा भी नहीं सोचा तूने।
आप दोनों को इस बात पे इतना बवाल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो भी इस दौर में जब विज्ञान ने और तकनीक ने इतनी तरक्की कर ली है। कोई भी व्यक्ति जिसे एड्स हुआ हो उसे ऐसी नज़रों से देखना बिल्कुल ठीक नहीं है। और आप तो इसके माँ बाप हो, आपको तो ऐसे वक्त पे इसका हौसला बढ़ाना चाहिए, इसका पूरा पूरा साथ देना चाहिए। समाज के लोगों में जो इस बीमारी के बारे में गलत सोच है, जो कि इसके बारे में पूरा ज्ञान ना होने के कारण है, वही इस बीमारी का सबसे बड़ा कारण है। HIV positive व्यक्ति कई वर्षों तक, फॉर एग्जाम्पल 10 से 8 वर्षों तक वह सामान्य ही प्रतीत होता है और सामान्य अपना जीवन व्यतीत कर सकता है। अब मैं बताती हूँ कि यह फैलता किन किन कारणों से है। HIV संक्रमित व्यक्ति के साथ यौन संबंध से, HIV संक्रमित सिरिंज या सुई का दूसरों के द्वारा प्रयोग करने से, संक्रमित सिरिंज या सुई का दूसरों के द्वारा प्रयोग करने से, संक्रमित मां से शिशु को या प्रसव के समय, प्रसव से शीघ्र या प्रसव के बाद में।
तो देखा आपने किस प्रकार केवल एक इंसान की समझदारी और जागरूकता के कारण एक व्यक्ति की समाज में फैली हुई इस डर से रक्षा हो सकी। तो कहने का तात्पर्य ये है कि एड्स साथ में खाने से, एक दूसरे को छूने से या फिर साथ रहने से नहीं फैलती। और हमारा एकमात्र उद्देश्य यही होना चाहिए कि हमें एड्स पीड़ित व्यक्तियों के साथ कोई भी भेदभाव ना करते हुए उन्हें एक सामान्य जीवन व्यतीत करने देना चाहिए। अंत में मैं बस यही कहना चाहूँगी कि हमें रोग से दूर रहना चाहिए, रोगियों से नहीं।